हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को माया में कैसे कैमरा लगाते हैं और कैसे कैमरा को यूज़ करते हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे क्रिएट में, यहाँ पे देखेंगे एक हमारा कैमरा का कमांड दिया हुआ है। इसके ऑप्शन बॉक्स में देखेंगे पांच तरीके का जो कैमरे का कमांड दिख रहा है। तो सबसे पहले हम लोग सिंपल जो हमारा कैमरा है उस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए मैंने क्लिक किया तो ये आउटलाइनर में देखेंगे और अपने व्यू पोर्ट पे देखेंगे तो ये कैमरे का जो है शेप बन के हमारा जो कैमरा वन के नाम से आउटलाइनर में एक हमारा कैमरा क्रिएट हो गया। अब इसको हम लोग देखते कैसे हैं और लगाते कैसे हैं, देखिए हम लोग व्यू पोर्ट में देखेंगे तो ये हमारे सभी व्यू पोर्ट में पैनल्स का एक सेक्शन दे रखा हुआ है। सभी में देखेंगे, क्लिक करेंगे तो पैनल का सेक्शन दे रखा हुआ है, ठीक है। तो हम किसी भी एक पैनल में चले जाएंगे, तो हम लोग यहाँ जाएंगे इस पैनल में और यहाँ पे देखेंगे लुक थ्रू सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। ये होता है लुक थ्रू सेलेक्टेड। हम कोई भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रखे हैं तो उसके थ्रू हम लोग देख सकते हैं। तो अभी हमारा कैमरा क्या देख रहा है, कुछ भी नहीं देख रहा है, क्योंकि जब हम देख रहे हैं कि जो हमारा कैमरे का, ये देखिए इस तरीके से मैं कैमरे को देख रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ भी कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पे जीरो जीरो है, ठीक है ना। ऐसे मान लीजिए एक मैंने देखिए अब जो मैंने स्पेयर क्रिएट किया तो ये देखिए कैमरे के ऊपर क्रिएट हुआ है। अब मैं इसको थोड़ा सा दूर कर देता हूँ यहाँ से, देखिए अब यहाँ से हम लोग देखेंगे तो कैमरे के जो फ्रंट में हमारा क्या आ रहा है, स्पेयर आ रहा है। ये देखिए मैं स्पेयर को जितना दूर कर रहा हूँ क्लियर होते जा रहा है। तो क्या दिख रहा है, हम ये हमारा स्पेयर दिख रहा है। मैं स्पेयर को डिलीट कर देता हूँ, फिर मैं सेलेक्ट करूँगा कैमरे को, ठीक है ना। अब इसको नेविगेट कैसे करेंगे, मैं मिडल माउस बटन को सेलेक्ट करूँगा और इस तरीके से ड्रैग करूँगा, ठीक है ना। अप एंड डाउन जब मैं स्क्रॉल करूँगा इसको इस तरीके से, ये देखिए व्यू पोर्ट में देखेंगे हम लोग तो ये हमारा कैमरा जो है नेविगेट हो रहा है, ठीक है ना। जब हमारा लुक थ्रू सेलेक्ट रहेगा तभी ये वर्क करेगा इस तरीके से, ठीक है ना। देखिए इसको किस तरीके से हम लोग सेट करेंगे, मैं चाहता हूँ मेरा कैमरा जो एंगल है इस तरीके से सेट हो। अब देखिए लुक थ्रू जिस पैनल पे रहेगा, जिस व्यू पोर्ट पे रहेगा, उस पे हमारा कैमरा देखिए सेट हो रहा है। मेरे को कैमरे को किस तरीके से देखना है, मेरे को मान लीजिए मेरा जो ऑब्जेक्ट है इस तरीके से दिखे, ठीक है ना। यहाँ पे है, देखिए इस तरीके से हमारा जो ऑब्जेक्ट है दिख रहा है। मैं सभी को अनहाइड करके ओनली कैरेक्टर को रखता हूँ। फ्रेम गेट देखना है कि मेरा कैरेक्टर का जो फ्रेमिंग है वो क्या है, तो यहाँ पे देखेंगे व्यू पोर्ट पे, यहाँ पे फिल्म गेट दे रखा है तो इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये मेरा गेट दिखाई दे रहा है। और उसके बाद इस यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है रेजुलेशन गेट, जो क्या रेजुलेशन है हमारा, तो ये देखिए उन्नीस बीस दस अस्सी है। अभी हमारा जो कैमरे का सेटिंग है उन्नीस बीस दस अस्सी का जो रेजुलेशन गेट है। रेंडर सेटिंग पे हम लोग क्लिक करेंगे तो जो यहाँ पे ये सेटिंग दे रखा है, कैमरे की जो सेटिंग है वो यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से हमें बने बनाए प्रीसेट्स होते हैं, तो इसको चेंज करेंगे तो ये हमारे देखिए कैमरे का जो है सेटिंग वो चेंज हो रहा है। फुल एच डी में रखे हुए हैं, जो हमारा एच डी साइज़ है उसमें रखे हुए हैं, एच डी साइज़ में दिखा रहा है, ठीक है। तो मैं इसको इस तरीके से सेट कर लेता हूँ। जैसे ये हमारा कैमरा आप सेट हो गया, अब बाय डिफ़ॉल्ट इसको यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं, इसके ट्रांसलेट, रोटेट, ये किसी भी एक्सिस में आप लोग इसको सेट कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसकी सेटिंग रख सकते हैं, देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हम लोग कैमरे को सेट करते हैं। ये बहुत ही यूज़फुल टॉपिक है दोस्तों। बहुत से लोगों को कैमरा नहीं लगाने आता है कि कैमरे को किस तरीके से लगाते हैं, तो इस तरीके से हम लोग कैमरे को लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। जैसे मान लीजिए मेरा कैमरा यहाँ पे हो गया, अब मैं इसको यहाँ पे की लगा देता हूँ, एस प्रेस कर दिया और यहाँ पे टेन फ्रेम पे मैंने इसको थोड़ा सा एनिमेट कर दिया इस तरीके से। तो ये देखिए अब ये हमारा कैमरा एनिमेट भी हो गया, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा आज का टॉपिक था, कैमरे को किस तरीके से माया में लगाते हैं और सेटिंग इसकी किस तरीके से करते हैं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.